जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Wisdom Education पे। आज हम लोग अक्टूबर 2021 के बिहार से संबंधित इंपॉर्टेंट करंट अफेयर को डिस्कस करेंगे। ये वीडियो पूरी तरह से डेडिकेटेड है 67th BPSC Prelims के लिए। आप सभी में जो भी लोग 67th bpsc Prelims दे रहे हैं और साथ ही साथ अगर सीडीपीओ का एग्जाम दे रहे हैं तो दोनों ही एग्जाम में ये आपकी हेल्प करेगी। बिहार से संबंधित इंपॉर्टेंट करंट अफेयर की एक सीरीज हमने स्टार्ट किया है, जहां पे हमने मई, जून, जुलाई, अगस्त और सितंबर के बिहार से संबंधित इंपॉर्टेंट करंट अफेयर का डिस्कस किया है। उसे जाकर के आप देख सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले हमारे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर दें, अपने दोस्तों के साथ, कलीग के साथ शेयर कर दें। कोई क्वेश्चन पूछना चाहते हैं, कोई सुझाव देना चाहते हैं, कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। वीडियो को लाइक कर दें और उन लोगों के साथ ज़रूर शेयर कर दें जो bpsc की तैयारी कर रही है। तो ये वीडियो जो है पूरी तरह से डेडिकेटेड है 67th bpsc Prelims के लिए। अक्टूबर महीने के जो इम्पोर्टेंट करंट अफेयर है उसमें सबसे पहला जो न्यूज़ है हमारे पास वो है मंकी पार्क। अररिया जिले के ओराई हिंगना में एक मंकी पार्क का उद्घाटन किया गया है। 10 एकड़ में ये पार्क है और इस पार्क का जो नाम रखा गया है वो रेणु पार्क रखा गया। तो रेणु पार्क कहाँ पे है? अररिया जिले में है, ओराई हिंगना में है, एक मंकी पार्क है। और रेणु जी का नाम क्यों रखा गया है कि यहीं से हमारे देश के महान साहित्यकार फणीश्वरनाथ रेणु जो है यहीं से संबंधित है, वो अररिया से ही संबंधित है, यहीं से थे, इसलिए उन्हीं के नाम पे इस पार्क का नाम यानी मंकी पार्क का नाम रेणु पार्क रखा गया। अक्टूबर महीने के जो इंपॉर्टेंट करंट अफेयर हैं उसी को हम लोग डिस्कस करेंगे, फालतू न्यूज़ हम लोग डिस्कस नहीं करेंगे, जो इंपॉर्टेंट न्यूज़ होगा उसी को हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे। सेकेंड न्यूज़ हमारे पास है साहित्य मार्तंड सम्मान। साहित्य मार्तंड सम्मान दिया गया है, बिहार के हैं doctor Mahesh Madhukar, sorry doctor Mahendra Madhukar हैं। तो डॉक्टर महेंद्र मधुकर को साहित्य मार्तंड सम्मान दिया गया है और इससे पहले उन्हें उत्तर प्रदेश हिंदी संस्थान के द्वारा राष्ट्रपिता महात्मा गांधी सम्मान भी दिया जा चुका है। तो ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि हाल में ही साहित्य मार्तंड सम्मान पाने वाले व्यक्ति कौन है, तो उनका नाम है doctor Mahendra Madhukar. Child friendly court, child friendly court Bihar में सभी जिलों में बनेंगे चाइल्ड फ्रेंडली कोर्ट रूम। दूसरे प्रदेश के लिए एक मॉडल बन जाएगा। और चाइल्ड फ्रेंडली कोर्ट रूम की आवश्यकता क्यों है? क्योंकि ऐसा कोर्ट रूम की ज़रूरत है जहां पे बच्चे अपराधी को देखकर डरे नहीं। तो चाइल्ड फ्रेंडली कोर्ट बिहार में बन रहा है।
रब्बी महाअभियान की शुरुआत बिहार के मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार के द्वारा रब्बी महाअभियान की शुरुआत किया गया है और इसकी शुरुआत किया गया है सचिवालय पटना से ही। तो पटना सचिवालय से ही बिहार रब्बी महाअभियान की शुरुआत किया गया है माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी के द्वारा। अनुभव राज, बिहार के अनुभव राज को डॉक्टर ग्यासी राम गोयल सम्मान से सम्मानित किया गया। अनुभव राज को, बिहार के अनुभव राज को श्री ग्यासी राम गोयल सम्मान से सम्मानित किया गया है और बाल श्रेणी में ये सम्मान दिया गया। ये बेसिकली मुजफ्फरपुर के हैं और एक दिव्यांग है, इसलिए इन्हें एक दिन का निशक्ता आयोग भी, आयुक्त भी बनाया गया। तो एक दिन के लिए राज्य निशक्ता आयुक्त भी बनाया गया है इन्हें, इसलिए डायरेक्टली क्वेश्चन पूछ सकता है कि किस व्यक्ति को या किस बच्चे को एक दिन के लिए राज्य निशक्ता आयुक्त बनाया गया है, तो वो अनुभव राज हैं। और साथ ही साथ जो सम्मान दिया गया है श्री ग्यासी राम गोयल सम्मान, ये भी क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है कि किस व्यक्ति को श्री ग्यासी राम गोयल सम्मान दिया गया है, तो अनुभव राज को ये सम्मान मिला है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। हमारे देश के राष्ट्रपति की तीन दिवसीय बिहार यात्रा हुई है और बिहार वो क्यों आए हैं, उसका रीज़न था कि बिहार विधानसभा की शताब्दी समारोह में शरीक होने के लिए, पार्टिसिपेट करने के लिए, भाग लेने के लिए वो बिहार आए थे। यानी हमारे बिहार विधानसभा का सौ वर्ष कंप्लीट हो रहा था, उस सम्मान में वो बिहार आए थे, उसी में शामिल होने के लिए वो बिहार आए थे। इस दौरान उन्होंने बौद्धि वृक्ष का एक पौधा भी लगाया था और इस दौरान बिहार यात्रा के दौरान वो बुद्धा स्मृति पार्क भी गए थे और साथ ही साथ महावीर मंदिर गए और पटना साहिब गुरुद्वारा भी गए थे। स्किल इंडिया 2021 यह एक प्रतियोगिता है जो देश में कौशल के सर्वोच्च मानकों को प्रदर्शित करने वाले युवाओं के लिए व्यावसायिक प्रशिक्षण को आकांक्षी बनाने के लिए तैयार किया जाता है। तो बेसिकली स्किल इंडिया स्किल 2021 क्या है, एक प्रतियोगिता है और इसका आयोजन कहाँ हुआ है, पटना में हुआ। तो पटना में इंडिया स्किल 2021 का आयोजन किया गया। देखिए ये क्वेश्चन डायरेक्टली पूछा जा सकता है और bpsc में इस तरह का क्वेश्चन पूछता भी है कि हाल में ही इंडिया स्किल 2021 का आयोजन कहाँ किया गया है। एक ऑप्शन मुंबई दे देगा, एक ऑप्शन दिल्ली दे देगा, एक ऑप्शन लखनऊ दे देगा, एक एक ऑप्शन आपको पटना दे देगा। तो ये एग्जैक्ट आंसर इसका है पटना।
नाथरज अस्पताल मोकामा, बिहार में कई सारे अस्पताल हैं जिसको फंड कौन करता है? महावीर मंदिर पटना उसको फंड करता है। तो महावीर मंदिर पटना में जो भी चैरिटी से पैसा आता है उसको लेकर के कई सारे अस्पताल बिहार में बने हुए हैं। मसलन पटना में अगर आप जाओगे तो महावीर आई हॉस्पिटल है, महावीर कैंसर संस्थान हॉस्पिटल है, इन सभी को महावीर मंदिर का के द्वारा फंड किया जाता है। और महावीर मंदिर के फंड के माध्यम से ही एक अस्पताल मोकामा में बन रहा है जिसका नाम है नाजरथ अस्पताल। तो डायरेक्टली क्वेश्चन पूछ सकता है नाजरथ अस्पताल कहाँ पे बन रहा है, तो मोकामा में बन रहा है। और इसको फंड कौन करेगा, तो इसको फंड करेगा महावीर मंदिर पटना। अगेन एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका डिस्कशन हम लोग करेंट जो क्लास हम लोग करते हैं दैनिक जागरण का राष्ट्रीय संस्करण का जो न्यूज़ एनालिसिस करते हैं वहाँ पे भी हमने किया था। एक तकनीक है भंडारण की, इस तकनीक का नाम है साइलो तकनीक। और भंडारण हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि देश में भंडारण की समस्या है। तो ऐसे कंडीशन में इस साइलो तकनीक के माध्यम से हमारे देश में भंडारण को बढ़ावा दिया जा रहा है। नेट पे जाकर के सर्च करना साइलो तकनीक, आपको पता चल जाएगा। तो आपको याद क्या रखना है कि भारत बिहार में पहली बार कनाडा की ये जो तकनीक है साइलो तकनीक, ये कनाडा की तकनीक है और इसका यूज हम बिहार में पहली बार करने वाले हैं। और बिहार में दो स्थान को चूज किया गया है, एक तो आपको चूज किया गया है बक्सर और दूसरा कैमूर। तो बक्सर और कैमूर से साइलो तकनीक में भंडारण की शुरुआत किया जाएगा, बाद में धीरे धीरे बिहार के अन्य जिला में इसको एक्सटेंड किया जाएगा। साइलो तकनीक कनाडा की तकनीक है। अगला जो न्यूज़ हमारे पास है, doctor B B Sinha Bihar Red Cross Society के अध्यक्ष बनी हैं। Doctor B B Sinha Bihar Red Cross Society की जो है अध्यक्ष बनी है। प्लेस ऑफ सेफ्टी, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। प्लेस ऑफ सेफ्टी बिहार में बेसिकली तीन प्लेस ऑफ सेफ्टी हैं। पहला बना था शेखपुरा में, दूसरा औरंगाबाद में और तीसरा सहरसा में। शेखपुरा, औरंगाबाद और सहरसा। प्लेस ऑफ सेफ्टी क्या है? प्लेस ऑफ सेफ्टी ऐसा जगह है जहां जो बच्चे होते हैं जो क्राइम में इन्वॉल्व होते हैं, 18 वर्ष से उनकी कम आयु होती है, उन्हें रखा जाता है। तो इस तरह से तीन प्लेस ऑफ सेफ्टी बिहार में है, शेखपुरा, औरंगाबाद और सहरसा में। अब चलते हैं न्यूज़ पे, ये इंपॉर्टेंट क्यों है और चर्चा में क्यों रहा है? क्योंकि औरंगाबाद प्लेस ऑफ सेफ्टी से 33 बच्चे फरार हो गए, इसलिए ये चर्चा में था। तो प्लेस ऑफ सेफ्टी के बारे में हम याद रखेंगे, तीन प्लेस ऑफ सेफ्टी बिहार में है, शेखपुरा, औरंगाबाद और सहरसा। और हाल में ही औरंगाबाद के प्लेस ऑफ सेफ्टी से 33 बच्चे फरार हो गए।
रेणु कुमारी यादव, रेणु कुमारी यादव नेपाल के प्रधानमंत्री शेर बहादुर देउवा के मंत्रिमंडल में इसको स्थान दिया गया है, वहाँ के एक मंत्री बनी है। रेणु कुमारी यादव नेपाल की एक मंत्री बनी है और इसका संबंध है बिहार के अररिया जिले के नरपतगंज प्रखंड से। तो बिहार की अररिया जिले की एक महिला है रेणु कुमारी यादव, जो नेपाल में मंत्री बनी है, वहाँ के कैबिनेट का हिस्सा बनी है। बिहार का पहला रबर डैम कहाँ पे निर्माण किया जा रहा है? तो गया के फाल्गु नदी के तट पे इसका निर्माण किया जा रहा है। गया में फाल्गु नदी पे इसका निर्माण किया जा रहा है। बिहार का पहला रबर डैम काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और पूछा जा सकता है आपसे कि बिहार का पहला रबर डैम का निर्माण कहाँ हो रहा है? तो ये निर्माण हो रहा है जल संसाधन विभाग के तहत बिहार के गया जिले के फाल्गु नदी पर। पटना उच्च न्यायालय, पटना उच्च न्यायालय में चार नए जस्टिस की नियुक्ति किया गया, इसको मंजूरी दिया गया। यहाँ पे आपको याद रखना है कि पटना उच्च न्यायालय में टोटल तिरपन पद हैं। पटना उच्च न्यायालय में मुख्य न्यायाधीश सहित टोटल तिरपन स्वीकृत पद हैं। वर्तमान में सिर्फ उन्नीस जज काम कर रहे हैं, तो सिर्फ उन्नीस जस्टिस काम कर रहे हैं, लेकिन टोटल पदों की संख्या आपसे पूछा जा सकता है। तो पटना उच्च न्यायालय में टोटल स्वीकृत पद जो है जस्टिस के, वो टोटल तिरपन स्वीकृत पद हैं। हालांकि ये और बात है कि सिर्फ उन्नीस जस्टिस ही अभी पटना उच्च न्यायालय में काम कर रहे हैं। पटना उच्च न्यायालय की स्थापना ईयर भी कई बार पूछा है bpsc ने, तो इसकी स्थापना ईयर है तीन फरवरी उन्नीस सौ सोलह। तीन फरवरी उन्नीस सौ सोलह की इसकी स्थापना किया गया था और संजय करोल अभी पटना उच्च न्यायालय के चीफ जस्टिस हैं। ये क्वेश्चन भी bpsc में पूछा जा चुका है। गर्ल फर्स्ट योजना, गर्ल्स फर्स्ट योजना बिहार के 33 जिलों के एक सौ पैंसठ कस्तूरबा गांधी आवासीय विद्यालय गर्ल फर्स्ट योजना के तहत चयनित किया गया। बिहार के 33 जिला में से एक सौ पैंसठ कस्तूरबा गांधी विद्यालय जो है उसको चयनित किया गया है गर्ल फर्स्ट योजना के तहत। और गर्ल फर्स्ट योजना इसका उद्देश्य बेसिकली है राज्य की बेटियों के स्वास्थ्य, सुरक्षा और सशक्तिकरण को मजबूती देना, बढ़ावा करना। और कस्तूरबा गांधी आवासीय विद्यालय योजना की शुरुआत 2004 में किया गया था। तो ये क्वेश्चन पूछा जाता है कस्तूरबा गांधी आवासीय विद्यालय योजना की शुरुआत कब किया गया था? तो ये 2004 में किया गया था।
जयप्रकाश नारायण से संबंधित भी क्वेश्चन bpsc में पूछा गया है, इनके जन्मस्थली भी पूछा गया है। इनकी जन्मस्थली स्थली है सिताब दियारा, और साथ ही साथ इनका जो डेट ऑफ बर्थ है ये क्वेश्चन पूछा गया। 11 अक्टूबर 1902 को इनका जन्म हुआ था। 11 अक्टूबर 1902 को इनका जन्म हुआ था और 11 अक्टूबर को एक फेमस प्लान केंद्र सरकार ने शुरू किया था। आप सभी को मुझे कमेंट सेक्शन में बताना है कि 11 अक्टूबर को केंद्र सरकार के द्वारा किस फेमस योजना की शुरुआत किया गया था और जयप्रकाश नारायण जी के जन्मदिवस के अवसर पर ही उस योजना की शुरुआत किया गया था, आई थिंक आज से 5 साल 6 साल पहले। तो आप सभी को हमें कमेंट सेक्शन में बताना है कि 11 अक्टूबर को किस योजना की शुरुआत किया गया था। और येस, ये क्वेश्चन एग्जैक्टली जो मैं पूछ रहा हूँ ये 56 से 59th BPSC में क्वेश्चन पूछा गया था। 11 अक्टूबर को किस योजना की शुरुआत किया गया। सड़क दुर्घटना में आर्थिक मदद का बिहार मॉडल। सड़क दुर्घटना को लेकर के सरकार एक बहुत अच्छा मॉडल लाई है और वो अच्छा मॉडल ये है कि पहले क्या होता था कि सड़क दुर्घटना होती थी, उसके बाद जो व्यक्ति सड़क दुर्घटना में जो व्यक्ति, जिस व्यक्ति की सड़क दुर्घटना हुई है उसके बाद एक अच्छे नागरिक के तौर पे आप उस व्यक्ति को अस्पताल पहुंचाते थे, तो कई तरह के क्वेश्चन पुलिस आपसे करती थी, इसको बंद किया गया। और साथ ही साथ अगर किसी व्यक्ति को सड़क दुर्घटना के बाद आप उन्हें अस्पताल पहुंचाते हैं तो आपको नगद पाँच हज़ार रुपये के इनाम दिया जाएगा। सड़क दुर्घटना में किसी व्यक्ति को अस्पताल पहुंचाने पे आपको पाँच हज़ार रुपये का इनाम दिया जाएगा। पांचवा India international mega trade fair, पांचवा India international mega trade fair की शुरुआत बिहार में ही 8 अक्टूबर 2021 को किया गया है और ये किया गया था ज्ञान भवन, पटना के गांधी मैदान में है ज्ञान भवन, वहीं पे पांचवा India international mega trade fair की शुरुआत किया गया। पूर्वी चंपारण, पूर्वी चंपारण चर्चा में क्यों है कि पूर्वी चंपारण बिहार का पहला ऐसा जिला बना है। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और निश्चित तौर पर मुझे लगता है पूछा जा सकता है कि बिहार का पहला जिला का नाम बताइए जहां 100% कोविड वैक्सीनेशन हुआ है। तो बिहार का पहला जिला बना है पूर्वी चंपारण, जिसे मोतिहारी के नाम से भी आप जानते हैं, वो पहला जिला बना है जिसने 100% कोविड वैक्सीनेशन किया है। अच्छा, देश में किसने 100% कोविड वैक्सीनेशन किया है, 100% टीका लगाया है? तो भुवनेश्वर पहला शहर बना था देश में जिन्होंने 100% यानी 100% कोविड वैक्सीनेशन लगाया था।
डॉक्टर अरिंदम अरिंदम कुमार, डॉक्टर अरिंदम कुमार ये मधुबनी के हैं बेसिकली, और इसे राष्ट्र प्रेरणा अवार्ड 2021 से नवाजा गया। तो राष्ट्र प्रेरणा अवार्ड 2021 से किसे नवाजा नवाजा गया है, किसे सम्मानित किया गया है, तो इसका नाम है डॉक्टर अरिंदम कुमार। ये क्वेश्चन बिहार में ऑलरेडी पूछा गया है। बिहार के कहाँ पूछा गया मुझे एग्जैक्ट याद नहीं आ रहा है। आई थिंक ऑडिटर के एग्जाम में bpsc जो ऑडिटर के एग्जाम लेती है शायद उसमें ये क्वेश्चन आया, इसलिए bpsc में ये क्वेश्चन मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है। गंगा उद्भव योजना, गंगा उद्भव योजना, ये जो योजना है ये बेसिकली शीघ्र शुद्ध पेयजल को प्रोवाइड करना है, गंगा जल को पेयजल में कन्वर्ट करके उसे लोगों तक पहुंचाना है, यानी शुद्ध पेयजल को पहुंचाने के लिए ये योजना की शुरुआत किया गया है। और इसका जो बेनिफिशरीज स्टेट है, और सॉरी बेनिफिशरी डिस्ट्रिक्ट है, जिस जिला को लाभ होता है इस योजना के तहत, वही क्वेश्चन पूछा गया था कि किस योजना को, किस जिला को, सॉरी किस जिला को गंगा उद्भव योजना के तहत कौन जिला शामिल है, यानी किस जिला को इसका बेनिफिट मिलता है। तो बेसिकली ये राजगीर है, गया है, बोध गया है और नवादा है। तो राजगीर, बोध गया, गया और नवादा को इस योजना का लाभ मिलता है। इसके तहत शीघ्र शुद्ध पेयजल को प्रोवाइड किया जाता है इन चार जगह पे, जिसका नाम है राजगीर, गया, बोध गया और नवादा। इस योजना की शुरुआत बेसिकली जल जीवन हरियाली अभियान के तहत किया गया था। दानापुर रेल मंडल, प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए दानापुर रेल मंडल अस्पताल में ऑक्सीजन प्लांट का शिलान्यास शिलान्यास किया गया है। ये क्वेश्चन पूछ सकता है नॉर्मली कि हाल में ही प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा किस स्थान पे ऑक्सीजन प्लांट का शिलान्यास किया गया है, तो वो है दानापुर रेल मंडल। बिहार सदन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। बिहार सदन, बिहार सदन कहाँ बना है, तो नई दिल्ली में, द्वारका में सेक्टर 19 में बिहार सदन बना है। 10 मंजिला इमारत है और 108 कमरे हैं। अगर आप दिल्ली जाते हैं तो वहाँ पे बिहार के आईडी कार्ड पे आप रह सकते हैं बिहार सदन में। अच्छा, बिहार सदन में बिहार लोक सेवाओं का अधिकार केंद्र भी शुरू किया गया। तो बिहार सदन में बिहार लोक सेवाओं का अधिकार केंद्र भी शुरू किया गया है। ये दिल्ली में अवस्थित है बिहार सदन, जो अवस्थित है द्वारका सेक्टर 19 में।
मुंगेर, मुंगेर शहर, मुंगेर शहर में एक सौ सड़सठ किलोमीटर सीवरेज नेटवर्क की जाल बिछाया गया। तो मुंगेर शहर में जो है 167 किलोमीटर सीवरेज नहर का जाल बिछाया गया। अच्छा, इस, इसे किस योजना के तहत इसका जाल बिछाया गया नहर का, तो ये योजना इंपॉर्टेंट है। मुंगेर शहर में नमामि गंगे योजना के तहत इसका निर्माण बेसिकली किया गया। अगेन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बिहार में नीति आयोग की तर्ज पे जिलों की रैंकिंग की योजना। आप सभी को ज्ञात है कि 2030 में हमारा टारगेट है सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल की प्राप्ति का। सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल हमें 2030 तक प्राप्त कर लेना है। तो ऐसे कंडीशन में नीति आयोग भी इस तरह का कुछ काम करती है, प्रत्येक राज्य को रैंकिंग देती है जिसमें बिहार सबसे पीछे नंबर पे है। तो इसी तरह का कुछ प्लान कर रही है बिहार सरकार कि नीति आयोग के तर्ज पे जिस तरह से नीति आयोग पूरे देश में जितने भी स्टेट हैं सभी को रैंकिंग देने का काम करती है, उसी तरह से जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल है, 17 सतत विकास लक्ष्य जो है, उसके आधार पे बिहार के प्रत्येक जिला को रैंकिंग देने का काम करेंगे। तो प्रत्येक जिला पे अब कंपटीशन होगा कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल, सतत विकास लक्ष्य में किस जिला ने कितना अच्छा काम किया है। निश्चित तौर पे बिहार के लिए सकारात्मक न्यूज़ है, ये मेंस पर्सपेक्टिव से भी आप लिख सकते हैं। अच्छा, इसको रेगुलेट कौन करेगा, इसके लिए नोडल अधिकारी कौन है, तो जिला योजना पदाधिकारी इसके लिए नोडल अधिकारी होंगे। एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ यह भी है, यह भी हम लोग दैनिक जागरण राष्ट्रीय संस्करण का जो डिस्कस करते थे वहाँ पे भी हमने इसकी चर्चा किया था कि ई संबंधन पोर्टल की शुरुआत बिहार सरकार के शिक्षा मंत्री के द्वारा किया गया। डायरेक्टली क्वेश्चन पूछ सकता है कि हाल में ही ई संबंधन पोर्टल की शुरुआत कहाँ पे किया गया है और किससे संबंधित है, तो वो शिक्षा से संबंधित है और शिक्षा विभाग के द्वारा, शिक्षा मंत्री के द्वारा ई संबंधन पोर्टल की शुरुआत किया गया है बिहार सरकार के द्वारा। भोला पासवान शास्त्री, भोला पासवान शास्त्री इंपॉर्टेंट इसलिए है कि बिहार के प्रथम दलित मुख्यमंत्री हैं। तो कई बार क्वेश्चन पूछा है bpsc में या बिहार से संबंधित अन्य जो एग्जाम होते हैं उसमें कई बार क्वेश्चन पूछा गया है कि बिहार के प्रथम दलित मुख्यमंत्री का नाम क्या है। मांझी जी नहीं है, बिहार के प्रथम दलित मुख्यमंत्री हैं भोला पासवान शास्त्री। रामधारी सिंह दिनकर की जयंती मनाया गया हाल में ही और इनकी जन्म दिवस जो है वो 23 सितंबर को मनाया जाता है। तो 23 सितंबर को राष्ट्रकवि रामधारी सिंह दिनकर की जयंती मनाई जाती है।
पटना, हाल में ही पटना सिटी के एलईडी बल्ब, खिलौना, जूता चप्पल और स्टील फर्नीचर के उद्योगों का क्लस्टर बनाने की मंजूरी दिया गया। तो पटना में किस किस चीज़ का क्लस्टर होगा? एक तो एलईडी बल्ब का होगा, खिलौना का होगा, जूता चप्पल का होगा और स्टील फर्नीचर का होगा। बिहार के पटना में इसकी क्लस्टर की मंजूरी दिया गया। तो ये था आज का डिस्कशन, और ये डिस्कशन संबंधित था अक्टूबर महीने का। अक्टूबर महीने में जो इम्पोर्टेंट बिहार में घटनाक्रम हुई है, ये घटनाक्रम हुई है जिसकी चर्चा हमने आपके साथ किया है। फिर अगला वीडियो मैं जल्द लाऊंगा जहां पे नवंबर का हम लोग डिस्कस करेंगे कि नवंबर महीने में बिहार में जो इम्पोर्टेंट घटनाक्रम हुआ है। तो मई से आप देखना शुरू कीजिए, मई से ऑलरेडी हमने डिस्कशन स्टार्ट किया है, तो मई से आप देखना शुरू कीजिए। bpsc के एग्जाम में वो आपको हेल्प करेगा। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप सारा का सारा वीडियो देख सकते हैं। मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर और अक्टूबर के बिहार के इम्पोर्टेंट करंट अफेयर का। चलिए, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you so much. Please do like, share and subscribe. Thank you.